Good afternoon students. Today we are doing Hindi पाठ दस भोले के सपने। ये पाठ हम पढ़ चुके हैं, मैंने आपको ये पाठ समझा भी दिया है। आज हम इस पाठ के कठिन शब्द, शब्दार्थ और अभ्यास कार्य अपनी नोटबुक और बुक में करेंगे। तो सभी बच्चे अपनी नोटबुक निकालें और मेरे साथ लिखना शुरू करें। आप पाठ का नाम डालेंगे, हेडिंग डालेंगे और लिखना शुरू करेंगे। चलिए अपनी नोटबुक निकालिए हिंदी की और मेरे साथ लिखना शुरू करें। ये है ये है पाठ पाठ दस और पाठ का नाम है भोलू के सपने। ये है पाठ का नाम। चलिए अब हम डालते हैं हेडिंग कठिन शब्द और हम अपनी बुक खोलेंगे पेज नंबर सेवेंटी पर, सत्तर पर, और हम अब कठिन शब्द लिखना शुरू करेंगे। कठिन शब्द लिखने के लिए मैंने आपको हमेशा से बताया है, जब भी आप नंबर लिखेंगे, गिनती लिखेंगे तो हमेशा हिंदी में ही लिखेंगे। पहला कठिन शब्द है समुद्र। समुद्र। दूसरा है झोपड़ी। तीसरा है लड़कियाँ। चौथा है कल्पना। पांचवा है मछलियाँ। छठा है अध्यापक। सात पर है कहानियाँ। आठ पर है ध्यान। नौ पर है वायु यान। दस पर है पन डुब्बी।
ग्यारह पर है उमंग और आखिरी है बारह। बारह पर है डैने। चलिए अब हम दोबारा से रिवाइज करते हैं सारे कठिन शब्द। सबसे पहला है समुद्र समुद्र। दूसरा है झोपड़ी झोपड़ी। लड़कियाँ, कल्पना, मछलियाँ, अध्यापक, कहानियाँ, ध्यान, वायुयान, पनडुब्बी, उमंग। आखिरी है डैने। चलिए अब सभी बच्चे अगले पेज पर, सभी बच्चे अगले पेज पर करेंगे। मैम को कोई कॉपी नहीं करेगा, मैं सेम पेज पर कर रही हूँ। आप अगले पेज पर हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे शब्द अर्थ। सभी बच्चे साथ के साथ डेट डालते चलेंगे। आज की तारीख सबको डालनी है हिंदी में ही, ठीक है। सभी बच्चे हिंदी में तारीख लिखेंगे, कोई भी अंग्रेजी में नंबर नहीं लिखेगा तारीख का। चलिए शब्द अर्थ करते हैं। पहला शब्द अर्थ है बटोरना। बटोरना का अर्थ होता है इकट्ठा करना। दूसरा है डैने। डैने का अर्थ होता है पंख। तीसरा है उमंग। उमंग होता है खुशियाँ। अगला है सपने देखना। सपने देखने का अर्थ होता है कल्पना करना। आगे है पनडुब्बी। पनडुब्बी का अर्थ होता है पानी के भीतर चलने वाला जहाज। अगला है कल्पना करना।
इसका अर्थ होता है जो सामने न हो उसके बारे में सोचना। ठीक है, अगला है कदम। कदम का अर्थ है पैर। अगला है वायुयान, हवाई जहाज़। अगला है संभव हो पाना। चलिए बच्चों, अब हम दोबारा से शब्दार्थ पढ़ लेते हैं एक बार। बटोरना, इकट्ठा करना, डैने, पंख, उमंग, खुशियाँ, सपने देखना, कल्पना करना, पनडुब्बी, पानी के भीतर चलने वाला जहाज़, कल्पना करना, जो सामने न हो उसके बारे में सोचना। अगला है कदम। कदम का अर्थ है पैर। वायुयान, हवाई जहाज़, संभव हो पाना। चलिए, आज हमने क्या किया? कठिन शब्द और शब्दार्थ। अब हम करेंगे अपनी बुक में अभ्यास कार्य, एक्सरसाइज हम करेंगे। सभी बच्चे अपनी बुक खोलें। चलिए, पहली एक्सरसाइज, सबसे पहले हमें प्रश्न उत्तर दिए गए हैं। प्रश्न उत्तर हम अगली कक्षा में करेंगे, पहले हम एक्सरसाइज करेंगे। भोलू ने क्या क्या सपने देखे, ये एक्सरसाइज मैंने लिखी हुई है, पर ये एक्सरसाइज आप खुद से करेंगे, ये आपका होमवर्क है। मैंने लिखा हुआ है, मैं पढ़ देती हूँ। पंछी की तरह उड़ना, मछली की तरह पानी के अंदर जाना, समुद्र की लहरों में, समुद्र की लहरों को पार करना या समुद्र की लहरों से पार जाना, चाँद से मिलने के सपने देखना। तो ये सभी क्या किया, भोलू ने सपने देखे। तो मैंने तो लिखा हुआ है, ये आप खुद से लिखेंगे, ये आपका होमवर्क है।
अब अगली एक्सरसाइज है, ये संवाद किसने और क्यों कहे? तो मैं आपको बता देती हूँ। पहला है, सपने देखना बंद करो और चुपचाप सो जाओ। किसने कहा और क्यों कहा? तो ये किसने कहा था? हमने पाठ पढ़ा हुआ है, हमें पता है। पिताजी ने कहा क्योंकि भोलू उड़ने आदि के सपने देखा करता था और पिताजी से साकार होने के लिए पूछता रहता था। क्यों क्यों मना किया? क्योंकि भोलू ये सारे सपने देखता था और अपने पापा से इन सबको पूरे होने की विनती रखता था, इनको सपने को पूरा करने की इच्छा रखता था, इसलिए भोलू के पिता ने ऐसा कहा जो हमें पंक्ति दी हुई है। ठीक है, चलिए। तेजी से दौड़ तो सकते नहीं और उड़ना चाहते हो, किसने कहा और क्यों कहा? ऐसा हमें पता है, हमने पाठ में पढ़ा हुआ है। भोलू के भाई, बड़े भाई भी लिख सकते हैं। भोलू के बड़े भाई ने कहा क्योंकि भोलू ने उन्हें भी अपने सपने की बात बताई थी। भोलू ने सबको बताई थी ये बात, सपने की बात, कि वो क्या-क्या करना चाहता है, कैसे सपने देखता है। तो इसी बात पर भोलू के भाई ने उसे यह वाक्य कहा था। समझ आया सबको? अब आगे चलते हैं अगले अभ्यास पर। सही उत्तर के सामने सही का चिन्ह लगाएं। भोलू की आयु थी सात वर्ष, आठ वर्ष, नौ वर्ष। तो हमने चैप्टर में पढ़ी है, भोलू की आयु आठ वर्ष थी। भोलू के साथ रहते थे उसके साथी, उसके भाई बहन, उसके सपने। उसके साथ कौन रहते थे? उसके भाई बहन। गांव में कौन आया? डॉक्टर, अध्यापक या वैज्ञानिक? तो गांव में कौन आया था? अध्यापक। चलिए, अब ये जितने भी अभ्यास हैं ये पहले आप खुद करेंगे, खुद से प्रैक्टिस करेंगे। मैं सिर्फ रिवाइज आपके लिए एक जिस्ट दे देती हूँ, ये आपको खुद करनी है क्योंकि आप ऑलरेडी कर चुके हैं अपने मिड टर्म में और यूटी टू में भी। देखिए, कहानी में बहुत से नाम वाले शब्द हैं। नाम वाले संज्ञा शब्द होते हैं, सबको पता है। शब्दों को चुनकर उचित स्थान पर लिखें। यहाँ पर आपको व्यक्तियों के नाम लिखने हैं, यहाँ स्थानों के नाम या वस्तुओं के नाम। तो व्यक्तियों के नाम क्या-क्या आए हैं? एक तो भोलू आया है, एक बड़ा भाई आया है, पिताजी आया है, अध्यापक आया है। स्थानों के नाम क्या-क्या आया है? समुद्र आया है, स्कूल आया है, गांव आया है, अंतरिक्ष आया है। वस्तुओं के नाम क्या आए हैं? वायुयान, पनडुब्बी, ये सारे नाम वस्तुओं के नाम में आए हैं। तो चलिए ये अभ्यास आप खुद से करेंगे। अगला है, भोलू की बहन जंगल से डैश लेने गई। अब इसमें आपको क्या करना है? एक वचन बहुवचन, ये आप बहुत बार कर चुके हैं, ये आप आराम से अभी भी कर पाएंगे। ठीक है, तो लकड़ी का क्या हो जाएगा? लकड़ियाँ, तो ये हो जाएगा बहुवचन। समुद्र में ऊंची ऊंची डैश उड़ रही थी। अब ये है लहर, तो लहर का बहुवचन क्या होगा? लहरें।
मेरे बैग में बहुत सी डैश हैं। किताब का क्या होगा? किताबें। भोलू दिन भर डैश देखता रहता था। क्या देखता था? सपना। यहाँ पे सपना एक वचन दिया है, आपको बनाना है बहुवचन, आप लिखेंगे सपने। तालाब में रंग बिरंगी डैश तैर रही थी। मछली का क्या हो जाएगा बहुवचन? मछलियाँ। ठीक है, तो इस तरीके से आपने ये अभ्यास भी कर लिया। अब अगला अभ्यास है, इन वाक्यों में रेखांकित शब्दों पर ध्यान दें। पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, भोलू तेजी से दौड़ा, बच्चों ने सुंदर चित्र बनाए, उड़ रहे हैं, दौड़ा, बनाए हैं। ये सभी काम हैं जो किसी न किसी के द्वारा किए जा रहे हैं या हो रहे हैं। जिन शब्दों में किसी काम के करने या होने का पता चले उसे क्रिया कहते हैं। ये आपके लिए अभी नहीं है, ये व्याकरण का पार्ट है, इसे आप छोड़ दीजिए अभी। अभी हम आगे चलते हैं। चलिए आगे की अभ्यास भी क्रिया से रिलेटेड है तो हम ये अभ्यास नहीं करेंगे। हम अगला अभ्यास क्या करेंगे, ये आखिरी वाला अभ्यास। सही उत्तर के सामने सही का चिन्ह लगाएं। कौन सा शब्द क्रिया है? क्रिया कौन सा शब्द होता है? जिसमें कोई कार्य होता है। भोलू तो नाम है, गांव जगह है, वह सर्वनाम है, जाता है क्या है? क्रिया है, क्योंकि उसमें काम हो रहा है। क्रिया मीन्स काम होना, तो जाता हो रहा है मतलब काम हो रहा है, कोई जा रहा है, तो ये हो जाएगा क्रिया। अगला है मछली का बहुवचन। मछली का बहुवचन यहाँ पे बहुत सारा लिखा हुआ है, मछलियाँ, मछलियाँ, मछलियों, मछलिए, तो ये दो तो बिल्कुल गलत हो जाएंगे। अब है उत्तर मछलियाँ। अब इनमें से हमें ढूंढना है कि कौन सा सही लिखा हुआ है, किसकी जो स्पेलिंग है वो ठीक लिखी है। तो मछलियाँ ऐसे लिखा जाता है और ये भी हो जाएगा रॉन्ग। तो इस प्रकार से आज हमने कठिन शब्द, शब्दार्थ और अभ्यास कार्य किया पाठ दस का। सभी बच्चे इतना काम अपना पूरा करके रखेंगे। सभी बच्चों को कठिन शब्द, शब्दार्थ अपनी हिंदी की फेयर नोटबुक में करना है और अभ्यास कार्य सारा बुक में करना है। सभी बच्चे अपना इतना कार्य पूरा करके रखें और करते समय बोल बोल कर अपना कार्य करें, जिससे बोलते बोलते आप कार्य करेंगे तो आपको याद हो जाएगा। सभी बच्चे इन चीज़ों का ध्यान रखें और पाठ को बड़े ध्यान से पढ़ें। छोटे-छोटे प्रश्न उत्तर पाठ के बीच में से ज़रूर आएंगे और आपको पता होने चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।